नमस्कार मैं आर्ति सिंग देख रहे हैं आप न्यूस लवन भारत और खबरों में सबसे पहले बात मधुपूर के जनादेश की मधुपूर उपचुनाओ में मंतरी हफिजुल हसन ने चीत दर्ज की है हफिजुल ने लगभग 5,000 वोटों से ये चुनाओ चीत लिया है मधुपूर उपचुनाओ में हाजी हुजयन अंसारी के पोत्र और परेचिन मंतरी और हफिजुल हसन जेमें के प्रत्याशी हैं वहीं बीजेबी ने गंगा नारायन सिंग को अपना उम्मीदवार भनाया मधुपूर विधान सबासी पर पिशले दो दर्जकों से जेमें और बीजेपी के बीच सीधी टक्कर होती आ रही है और इस बार भी दोनों के बीच कड़ा मुकाबला हुआ और देखे आखिरकार तक्रीबन साड़े 5,000 वोटों से जेमें प्रत्याशी हफिजुल हसन अंसारी ने जीत दर्ज की है और बीजेपी प्रत्याशी गंगा नारायन को श्रकस्त मली है बड़ी खबर इस वक्त की ये हफिजुल हसन अंसारी जो हाजी साहब की विरासत को अब आके बढ़ाएंगे शुर्वात से अगर ये पूरी कहानी आप जानना चाहें तो जब इन्हें टिकेट दिया क्या और उस वक्त के वधायक नहीं थे इन्हें मंत्री बना दिया क्या हाजी हुसन अंसारी का निधन हुआ उसके बाद उनके बेटे को मंत्री बनाया क्या और मंत्री बनाने के बाद इन्हें टिकेट दे दिया क्या और ये मास्टर स्ट्रॉक देखिए आज इसका परणाम सामने है और बत और मंत्री इन्होंने ये जीत हासिल की मधुपुर बाइलेक्शन में जीत मिली हफिजुल हसन अंसारी को और जब ये पूरा चुनाव अगर आप देखे तो पूरी चुनावी प्रक्रिया के दौरान पूरा महागडबंधन एक जुटन असर आया और सबने मिलकर चुनाव प्रचार के दौरान ये एकता देखने को मिली तमाम जो सहयोगी दल है जेमेम के कॉंग्रेस आचेडी सब ही मिलकर या कहें कि पूरा कुनबा यहाँ पर मौझूद था चुनाव प्रचार के दौरान अकेले बीजेपी नेता प्रचार प्रसार करते रहे और ये सारी चीज़े देखिए एकता की भी जीत हुई है महागडबंधन की और नतीजा सब के सामने है मधुपूर का जनादेश आ चुका है हफिजुल अंसारी मधुपूर से चुनाव जीत चुके है और इस वक्त हमारे साथ सयोगी मनेश जुड़ चुके है मनेश ये फैसला जिस तरह से कहा जा रहा था महागडबंधन ये शुरू से कहता आ रहा था कि जीत उनकी तैह है क्योंकि सबने देखा है हाजी हुसान अंसारी का काम और अवनकी वरासत को आगे बढ़ाने का काम जनता करेगी और वाकई ऐसा हुआ भी सब्सक्राइब को इस बास का पुरी विश्वास था कि जो फैसला ले रहे हैं हाफिज उन्तारी को ही टिकट देने का ये उन्हें मंत्री मनाने का तो उसका कहने के पायदा होगा इसलिए सभी ने हम निविलन भाद में सभी तुरी सब्सक्राइब कर दावादारी को ने करके यहां से मिधान सबात नौ में कई घटक दल भी दावादारी कर रहे से राज़त आगे आगे थे कि यह टिकट गए दावादारी उनकी बंती है लेकिन जब हफिज उन्तारी को ह इसलिए अपनी पैठ रही है इस इस इलाके में और तुरी जारकन में और वो हर हाल में हमेशा जेमें के साथ जुड़े रहें यह सभी लोग जानते हैं तो उसके बाद भी संबंद जो वह उन्तुरां कर रहा उन्होंने एक कर से संदाज़ी दी और वह वाया थे हम उन्सें करता है कर लिया गया कि हाफिज लंतारी जो अन्हीं को टिकट दिया जागा यानि कुछ और पचाती नहीं होगा जबकि दुसरे तरफ आप देख सकते हैं कि भाजपा में उधर बुल चल रहा था क्यास लगा रहा था कि राजपरिवार को टिकट मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो बड़ा अंतीम समय में घंगा नहीं को टिकट दिया गया और जिस तरीके से आसे तो कहीं ना कहीं राजपरिवार बुल राजपरिवार को अला कमान जिल्ली तक बात इस बात को ना पहुंचा है लेकिन राजपरिवार और गुड़ा संसन निशिवान दूबे के बीच जो संबंध राजितिक संबंध है कारण चाहे उतका जो भी हो जिसका आकला है वो हर मंच पे दिखता है और आज भी वो दिख जिया तो कि टिकट नहीं मिलने के पीछे कारण बहुत सारे हो लेकिन अगवाई निश्कात दूबे जो गोटा सांसत है उन्होंने इसमें किया ह इसके रहे हैं यह सभी लोग इस बात को मांते हैं लेकिन परदेश अध्यक्ष कभी भी परदेश के आज जो कुछ बेद और इस तरफे लोग जूट नहीं पाए उस तरह से नहीं हुआ हाला की जो मारजिन और यह हो सकता था लिकिन यह मारजिन नहीं हुआ तो इसको लेकर करके अफिज बग्ताई ने ताफ कहा कि इर्वान अस्तारी ने जो मंदिर वजा के पुजा किया उसके कांद भी करण हुआ है उन्हें इस बात का मलाल है उन्हें दुख भी है कि वोट को मारजिन जो था और हो सकता था बिलकुल यह उन्होंने नियूज लवन भारत से जब का महागडबंदन एक जुट नजर आया था उन्हें पहले से वो confident नजर आ रहे थे कि अगर वो यहां पर इकठा है तो जीत के लिए एकठा है लेकिन यह एक जुटता NDA में नजर नहीं आई थी मनेश प्रचार किया गया था प्रदेश जक्ष आये रगवरदात आये लेकिन रगवरदात जब होगे से तो उनको गोबैक करना पड़ा था वहां से बात हुए कि दुसरी चीज़े कि साभी लोग और लोग भी आए बावुला अलमांडी भी कांस यहां पर किये लिके बावुला हुए उसमें कोई मैजिक उनका नहीं चला चाहिए वो दुंका का हो या फिर यहां मधुपूर में हो उनका मैजिक नहीं चल पाया तो कहिना कहीं बाटपा कि उससे जो लगाई की ताकत और जिससे बयान बिये गए खास करके कि गुड़ा सांसर्द नमांकर की दिन जो बया हां था कि रावन के रावन का फराईAm 함께 हरान का पूर्ज है लंका को का तहन करना को कि इन सरंब मतलम निंत्यृ निश्त्त पर कहीं कहीं मतफर मंधाओ को भी घार के बात सब्सक्राएं कि बाद चल्ट के खासते है कि देई गर में लंखा धान होता। लेकिन वा-वा नग्तelet अज़े बहुत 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 शुक्रिया मनेश तमाम जानकारी के लिए आपका तो देखें अब मधुपर उपचुनाओ नतीजा आ चुका है अज़े चुनाओ जीत चुके है झाल झाल झाल